हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल चंदर टैक में आज हमारे पास है साइड वाई साइड रेफिरेटर जो की कनबेटेबल मॉडल है नॉर्मली पहले जो रेफिरेटर आते थे वो आपका एक साइड में माइनस टैमपेचर और एक साइड में प्लस टैमपेचर आता था तो आप दोनों को convert करके use कर सकते हैं जैसे कि आपको ice की need नहीं है तो दोनों में plus temperature रहेगा तो यह आपको नया model launch हुआ है 2003 इस model है अभी है fridge का इसमें आपको X-Wave fridge मिल जाता है multi cooling मिल जाती है convertable model होता है और X-Wave fridge मिल जाता है जैसे कभी अगर fast cooling की need है तो यह पर मिल जाएगा तो जैसे फास्ट इस पर लिख रहा है steel sinus finish में भी इसका एक color आता है यह भी हमारे पास black color है यहाँ से जैसे हम freezer का door open करेंगे तो इसके freezer side में भी light रहती है LED बलब लगा है उसके अंदर और door में इसके basket दे रहे होते है तो टॉप पे एक basket दे रहे है जैसे ice cream बगएरा या कुछ ऐसा store करना चाहते है नीचे दे रहे है ice maker जिसमें कि आपको ice cube tray मिलती है इसके अंदर पानी भरके रखेंगे तो ice cube बन जाएगा नीचे दो basket और दे रहे हैं जो भी माइनस food आप रखना चाहें नीचे एक basket दे रहे हैं जैसे कि अगर नॉन बेज बगएरा store करकना चाहते हैं तो या उपर और रैक दे रहे हैं कोई भी फोर्जन material जैसे पनीर बगएरा या मटर के दाने आप आप इस्टोर गगए रखना चाहते हैं तो इसको हम convert भी कर सकते हैं जैसे सामने मैंसें किया है convertable उपर टॉप में एक LED लाइट दे रहे हैं इसके अंदर और यहां पर रैक दे रहे हैं दूसरी साइड में दे रहे हैं multi air flow तो यह आपका प्लस टेमपेचर जोन है यहां पर कोई भी फूद आप रहेंगे तो नॉर्मली ठेंडा रहता है मतलब प्लस में टेमपेचर कूलिंग करता है तफन ग्लास रहते हैं इसके अंदर जो की 175 केजी पर टेस्टिट रहते हैं नीचे इसमें बेज बास्केट दे रहे हैं आप फल या सबजी इसके अंदर इस्टोर करके रख सकते हैं तो भी fresh रहते हैं इसके अंदर साइड में रैक दे रहे हैं इसके अंदर एक और extra bottle rack दे रहकी होती है अगर आपको कुछ नीड है जैसे एक बगएर अगर स्टोर कर रखना चाहें नॉर्मली रखेंगे तो वो लुड़कते रहते हैं एक साइड में गिड़ जाते हैं तो उसके अंदर आप करके रख सकते हैं आप कोई भी बॉर्टल बगएर भी रख सकते हैं उपर यहां पर और रहती है मतलग इसदर की साइड में जो राइट हैंड में दिया है आपका वह दे रखाए फ्लश टैंपेचर का और जो लेफ्ट साइड में है वह आपका देर रखे माइनश टैंपेचर के लिए यहां पर दर रहा है इसको मूब करेंगे तो आइस क्यूब नीचे आ जाती लगी है उसको खाली रखना होता है वरना वो क्रेक हो जाती है इसमें पानी बगएरा कुछ बरकर रखेंगे तो वो क्रेक हो जाएगी उसको खाली रखना होता है या हमारा जो दोनों साइड है एक माइनस टैंपरिचर में प्लस टैंपरिचर इसको हम कर सकते तो इसमें एकार्रो पेनल में की दे रहें जिसको प्रेस करके हम इसके टैंपइचर बगिए शाट कर सकते हैं तो देखते कैसे करते हैं उसको कि प्रीज बटन कि प्रीज का टेंपरिचर साइट करने के लिए जो भी आपको साइट करने उस पर छोड़ देंगे एक जैसे मैंने छोड़ दिया तो एक पर ये मैक्सिम कुलिंग करेंगा नीचे देगर का अबश्रेजर कर निद्फेट करने के लिए श्रीजब प्राश करेंगे माइनस माने पंदरह मीनियूम आई सफ रपॉर्ट करने के लिए या जड़े पर है फॉल senior करने के लिए प्रेस प्रेश'll रखे हैं जलदी आइज बनानी के लिए खक़ नद सब्सक्राइ आप किसा क। पाटे गीपड़ करने के लिए तो प्रेय सो प्रेस्पूल भी तुबाद प्रेस्ट करेंगे नहीं कि Calam जाता है तो एक इसकोर प्रेस्पूल करने के लिदिए नहीं कियों कर सबस्कार आप यह लोग हो जोगा कि काम करने लें इसमें दे रहें आपर कन्विटेबल करने के लिए इसको फिरी सेकंड प्रेस करेंगे तो जो आपको फ्रीजर साइट है वो भी नॉर्मली प्लस में कुलिंग करने लेगा उसका टेंपेचर साइट होगा तीन डिग्री साइट हो जएगा और अगर आपको फ्रीजर साइट का चैंज करने तो वो कर सकते हैं से एक से साथ तक जाएगा हो जो भी आपको नीड़ वो साइट कर सकते हैं उसके बाद में मान लीजे कनवेटेबल जो होते हैं आपका जैसे नॉर्मली जो कुलिंग करते हैं फ्रीजर में बरफ जमाने का काम करता है और दूसरी साइड में नॉर्मली ठंडा करता है बच जा करेंगा जैसे कि फ्रीज साइड में नॉर्मली कुलिंग करता है वैसे ही फ्रीजर साइड में भी करेंगा इसको डियक्टिवेट करने के लिए तो बाद से इसको फ्रीजर साइड में करेंगे नॉर्मली नॉर्मल मूड कर आ जाएगा फ्रीजर साइड में आइस बनने लग झाल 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 झाल